क्या आप जानते हैं, जहां से जल बहता है, उसके बीच में जो जगें होता है, वहां असोख सुंदरी विराजती हैं, क्या आप जानते हैं, जहां पर सिवलिंग रखा है, वहां पार्वती जी का हस्त कमल है, क्या आप जानते हैं, उपर जहां से जल गिर रहा है, वहां सिवल जी की पाँच पुत्रियां है, क्या आप जानते हैं, जहां से जल नीचे गिरता है, और जहां तक जल बहता है, उस बीच, 33 कोटी के देवी दिवता विराजमान होते हैं, आज हमको ये ग्यात हो गया कहां से ग्यात हुआ जब हमने सिव महापुरान की कथा को सुना, पढ़ा और स्मरण किया क्या आपको पहले से ग्यात था कमंट करके बताईए